नमस्कार, आज का यह video legal adviser AM channel के माध्यम से बहुत ही इम्पोर्टेंट और महत्वपूर्ण होने वाला है, क्योंकि इस वीडियो के माध्यम से हम एक ऐसी जानकारी आप तक पहुंचाएंगे जिनसे अभी तक शायद आप अनभिज्ञ होंगे। जी हाँ दोस्तों, हम बात कर रहे हैं सड़क पर असमय ही खुद जाने वाले खड्डों और गड्ढों की और उन उनकी वजह से होने वाले हादसों की। तो दोस्तों, आज हम इस वीडियो के माध्यम से जानेंगे कि जो सड़क पर गड्ढे खुद जाते हैं उसके लिए कौन जिम्मेदार है और उन खड्डों की वजह से अगर किसी को कोई क्षति होती है, कोई मरता है या कोई घायल होता है तो उसका जिम्मेदार कौन होगा और इसके लिए High Court की क्या Direction है। नमस्कार दोस्तों, मैं आशुतोष मिश्रा स्वागत करता हूं आपके अपने YouTube channel legal adviser AM में, जहां हम सभी लोग प्रतिदिन विधि से संबंधित अपडेट्स की चर्चा करते हैं। उसी क्रम में केरल High Court के एक बहुत ही महत्वपूर्ण Direction के संदर्भ में आज हम लोग जुड़े हुए हैं, जहां पर सीधे तौर पर केरल उच्च न्यायालय ने यह डायरेक्ट किया है कि किसी भी जिला क्षेत्र के अंदर किसी भी राज्य मार्ग या राष्ट्रीय राजमार्ग पर प्रधानमंत्री सड़क योजना के अंतर्गत बनी हुई सड़कों में किसी भी सड़क में पीडब्ल्यूडी के अंदर बनी हुई कोई सड़क है, इन सारी सड़कों में कोई भी अगर खड्डा हो जाता है और उस समय से रिपेयर नहीं होता है और उस खड्डे की वजह से किसी की जान जाती है या कोई घायल होता है या कोई दुर्घटना होती है तो इसे संवैधानिक अत्याचार की श्रेणी में रखा जाएगा, इसे संवैधानिक अत्याचार माना जाएगा और इसके लिए पूर्ण रूप से उस ज़िले का डीएम यानी कि जिला मजिस्ट्रेट यानी कि जिला अधिकारी, डिस्ट्रिक्ट मजिस्ट्रेट इसकी जिम्मेदारी लेगा, उस जिम्मेदार होगा, क्योंकि एक डीएम का यह कर्तव्य है कि वह ज़िले में सारी व्यवस्थाओं को सुचारू रूप से संचालित करे। उसी क्रम में उसका यह भी कर्तव्य है कि वह समय-समय पर आपदा प्रबंधन नियंत्रण बोर्ड के चेयरमैन को या उस ज़िले के जो जिला का प्रमुख अधिकारी है उस बोर्ड का, उसको यह निर्देशित करे कि वह समय-समय पर ऐसे सड़कों की जांच करें और अगर ऐसा कोई खड्डा पाया जाता है तो जिस अथॉरिटी ने उसको निर्मित किया है, वो पीडब्ल्यूडी ने बनाया है, वो एनएचएआई ने बनाया है या किसी अन्य कार्यदायी संस्था ने उसका निर्माण किया है, तो वो उसको निर्देशित करें और निर्देशित करते हुए यह तय करें कि ऐसे खड्डों को तत्काल भरा जाए ताकि होने वाली दुर्घटना को रोका जाए, क्योंकि भारत संविधान के आधार पर चलता है और भारतीय संविधान एक लोक कल्याणकारी राष्ट्र की अवधारणा की बात करता है और ऐसे में लोक कल्याणकारी राज्य तभी बन पाएगा जब इस प्रकार की चीज़ों का निराकरण सीधे-सीधे किया जाएगा। तो ये थी आज की जानकारी और आशा है कि इस जानकारी से आप लोगों को काफ़ी लाभ होगा और आप लोग इसे ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करेंगे। धन्यवाद। नमस्कार, आज का यह वीडियो।